अशोक महतो ही नहीं, munger में lalan singh को एक और बाहुबली का सामना करना पड़ेगा। नमस्कार, darsh news में आपका स्वागत है, मैं हूं अनुराग। munger lok sabha सीट का मुख्य मुकाबला दिलचस्प होता चला जा रहा है। जी हां, यहां से lalan singh, राजीव रंजन सिंह उर्फ lalan singh जेडीयू के उम्मीदवार हैं और उनके खिलाफ अशोक महतो की पत्नी ताल ठोक रही हैं। लालू यादव ने पिछले दिनों शर्त रखा था कि शादी कर लो तो पत्नी को टिकट दे देंगे। अशोक मह-, महतो ने कुछ भी देर नहीं की, देर नहीं लगाया और चट मंगनी पट ब्याह शादी कर ली और पहुंच गए लालू यादव का आशीर्वाद लेने। वैसी स्थिति में लालू यादव ने भी देर नहीं किया और अशोक महतो की पत्नी को सिंबल थमा दिया munger lok sabha सीट का। यानी munger में lalan singh के सामने अशोक महतो खड़े हो गए। वैसे में अब एक और बाहुबली का नाम सामने आ गया है जो munger में lalan singh के खिलाफ ताल ठोकने जा रहा है। जी हां, हम बात कर रहे हैं दूसरे lalan singh की, नलिनी रंजन सिंह उर्फ lalan singh, जो मोकामा से आते हैं। उन्होंने ताल ठोकने का ऐलान कर दिया है, munger lok sabha सीट से चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया है। आपको पता है कि lalan singh पिछले दिनों उनकी पत्नी ने, अ, अ, बीजेपी से ताल ठोका था और बीजेपी में शामिल हो गए थे नलिनी रंजन सिंह उर्फ lalan singh. अब उन्होंने बीजेपी से बगावत कर दी है और munger lok sabha चुनाव पर में munger lok sabha सीट से चुनाव लड़ने का मन पक्का कर लिया है, ऐलान कर दिया है। तो नलिनी रंजन सिंह उर्फ lalan singh का भी सामना करना पड़ेगा अब राजीव रंजन सिंह उर्फ lalan singh को। यानी नीतीश बाबू के lalan singh को एक नहीं दो दो बाहुबलियों का सामना करना पड़ेगा। अशोक महतो मैदान में हैं, उनकी पत्नी उतरी हैं अनीता देवी, और साथ ही साथ अब दूसरी तरफ राजीव, राजीव रंजन सिंह उर्फ lalan singh के मुकाबले नलिनी रंजन सिंह उर्फ lalan singh मैदान में ताल ठोकने जा रहे हैं। अब आपको नलिनी रंजन सिंह उर्फ lalan singh के बारे में बता दें कि आखिर उनका क्या हिसाब किताब रहा है। नलिनी रंजन सिंह उर्फ lalan singh का <clears throat> सूरजभान सिंह से पुराना नाता रहा है। हम आपको बताएं कि सूरजभान सिंह अभी फिलहाल चाचा के खेमे में हैं, यानी सूरजभान सिंह पशुपति कुमार पारस के खेमे में हैं और उनके भाई जो हैं चंदन सिंह वो नवादा से सांसद हैं। हालांकि नवादा की सीट हो या फिर तमाम सीट जो है पशुपति पारस से छिन गई है और सभी Chirag Paswan के खेमे में चली गई है। वैसी स्थिति में सूरजभान सिंह के करीबी रहे हैं पशुपति पारस गुट के जो नेता हैं, और सूरजभान सिंह को अगर कहा जाए कि एक बड़ा जो इमेज बना, अगर दादा का इमेज बना, तो उसके पीछे जो विरोधियों को साधने की बड़ी जिम्मेवारी नलिनी रंजन सिंह उर्फ नल उर्फ lalan singh ने ही पूरी की थी। इसलिए राजनीति में आने के बाद सूरजभान सिंह ने नलिनी रंजन सिंह उर्फ lalan singh को दो दो दफा एलजेपी से टिकट भी दिलवाया था। और आपको बताएं कि जो चुनाव हुए थे, जो विधानसभा के चुनाव हुए थे, उसमें बाहुबली अनंत सिंह का अवैध किला माने जाने वाले मोकामा में पंद्रह, दो हज़ार पंद्रह, दो हज़ार दस, दो हज़ार पाँच और, अ, में अनंत सिंह को lalan singh ने तगड़ी टक्कर भी दी थी। साल 2010 और 2005 में lalan singh Ramvilas Paswan की पार्टी एलजेपी से चुनावी मैदान में उतरे थे। तो lalan singh, नलिनी रंजन सिंह उर्फ lalan singh अनंत सिंह के अवैध किले में उन्हें बार बार टक्कर देते रहे हैं और कड़ी टक्कर देते रहे हैं। अनंत सिंह का जो गढ़ है मोकामा, वहां से आते हैं नलिनी रंजन सिंह उर्फ lalan singh और कड़ी टक्कर वो देते रहे हैं। हम आपको बताएं कि अनंत सिंह के खिलाफ तीन दफा चुनावी मैदान में उतर चुके हैं। 2020 में जेडीयू ने lalan singh को टिकट नहीं दिया था और lalan singh अनंत सिंह के खिलाफ मैदान में उतरने से चूक गए थे। तो ऐसी स्थिति में आपको एक और भी बात बता दें, जो उपचुनाव में इनकी जो पत्नी है सोनम देवी, उन्होंने ताल ठोका था अनंत सिंह की पत्नी नीलम देवी के खिलाफ। यानी नलिनी रंजन सिंह उर्फ lalan singh अनंत सिंह को सीधी सीधी टक्कर देते रहे हैं। और अब munger lok sabha सीट पर राजीव रंजन सिंह उर्फ lalan singh जो जेडीयू के उम्मीदवार हैं, उन्हें सीधी सीधी टक्कर देंगे। हालांकि सीधी टक्कर ये नहीं होगी क्योंकि उनके सामने ashokmahto भी हैं। जी हां, ashokmahto जिन्हें आरजेडी कैंडिडेट बनाया गया है उनकी पत्नी को, तो ऐसी स्थिति में मुकाबला बिल्कुल दिलचस्प दिलचस्प होता चला जा रहा है। अनंत सिंह को टक्कर देने वाले lalan singh अब सीधे सीधे lalan singh को टक्कर देंगे और ashokmahto भी होंगे। वैसी स्थिति में राजीव रंजन सिंह उर्फ lalan singh के सामने एक नहीं दो दो बाहुबलियों की चुनौती होगी। तो ऐसे में lalan singh और नीतीश कुमार इस चुनौती से कैसे निपटेंगे, बड़ा सवाल होगा। बने रहिए darsh news के साथ, तमाम खबरों से आपको अपडेट रखेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।